नमस्कार दोस्तों स्वागर आप सभी का तिकिराच यूट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि केसे आप अपने रेट मी टू प्राइम पर कॉल माइक प्रॉब्लेम फिक्स कैसे कर सकते यह दि दोस्तों आपको भी ठीक है आपके किस वज़र से हो सकते और कैसे करके आप इसको फिक्स कर सकते आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिलेटेट में सॉलूइशन बताने वाला हो वीडियो को शुरू से लेकर आन तक देखे जो कुछ भी रिजन्स हो सकते उसको जानिये और दोस्तों जो भी आपका प्रॉब्लिम डेफिनेटली सॉल्फ हो जाएगा ठीक है तो वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकोन को क्लिक जरू करें यही आप ओनलाइन से पेसा कमाना चाते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्श तो यहाँ पर आप जो हैं चेका आपकर नेट रोकिक्शन हो जाते ठीक हुआ है के वेकश एकषर क्रेक हो जाते यह फिर एक दूसरे का आवास सुना ही नहीं पाते हैं तो नेट्रो कर में है तो दोस्तू यह आपके घर पे नहीं है नहीं तो आप अपने पूनसे किसे दू सकते हैं तो उसके वज़े से यह problem कर रहा है लेकिन घर के घर में call करने की बार भी ठीक है घर के phone पर ही call करने की बार भी same problem माइक का issue है तो हो सकते या पर software का problem हो या फिर hardware का ठीक है दोनों में से कोई भी problem हो सकते हैं तो चलिए वीडियो शूरू करते हैं और solution देखते हैं तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको करना किया है आपको device एक बार restart करके चेक करना होगा ठीक है कभी-कभी restart से fix हो जाते हैं कभी-कभी नहीं होते हैं तो क्योंना एक बार restart करके देखे basic solution से हम सुरू करते हैं तो basic तरीका में आपको बता रहा हूँ ठीक है restart करने के बाद भी same है तो दोस्तों जाए setting पर setting पर जाने के बाद दोस्तों आपको scroll down करके नीचे जो है आना है apps पर उसके बाद जाए manage app पर तो manage app इंस्टोले ब्यादो फिर app management आपको मिल जाएगा उसके बाद जाए phone service पर और force stop करके इसको ok कीजिए ठीक है कई बार phone settings में problem होने के वज़सी इस तरह का issue हो जाते है clear data पर click करे clear all data करके ok कीजिए उसके बाद आपको back करना है बेक करने के बाद यहाँ उपर में आपको connection and sharing मिलेगा उसमें जाए नीचे पर जाके reset wifi जो mobile network ok करते हुए reset कर देना है ठीक है तो यह करने के बाद दोस्तों आप जो है device को एक बार restart कर लीजिए उसके बाद दोस्तों चेक कीजिए आपका mic problem solve हो चुका होगा ठीक है इसके बाद problem solve हो जाते है तो ठीक है यदि आभी भी same problem आ रहा है तो दोस्तों जाए आपने phone के setting पर additional setting को open करें और call speaker I mean clear speaker का जो option है उसमें क्लिक कीजिए उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर जो button डिखाई दरे clear speaker का उसको एक बार on कर दीजिए और आपना जो volume है उसको increase कीजिए ठीक है increase यानि आपको जो है volume 12 आए phone का और इस button को on कर दीजिए इससे क्या होगा speaker में यदि कोई भी problems वगरा रहते हैं ठीक है कोई भी dust वगरा की कच्र वगरा से कोई भी problem create होते हैं तो दोस्तों उसको fix कर देते हैं क्योंकि दोस्तों यहाँ से loud voice निकलेगा 30 seconds के लिए तो उससे क solution कर लेना है उसके बाद दोस्तों चेक करें problem solve for time ठीक है यहीं दुबारा से problem आ रहा है तो फिर को update करना होगा आपको उसके लिए setting और about phone पर जाके update पर क्लिक करना है फिर को update कर देना है फिर अपडेट करने के बाद दोस्तों चेक करे problem solve हो जाएगा ठीक है वाई एनी चां दोस्तों आपका जो problem है वो solve होगा ठीक है तो आपको पूरा solution यहाँ पर step by step करना है ताकि आपका जो माइक का issue है वो fix हो सके तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही उमीद करते है वीडियो आपको पसने होगा और इसके related पर आपको कोई भी problem कोई भी issue है दुब सकते हैं तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही thanks for watching